यूपी में उपचुनाव को लेकर के घमासान चल रहा है, लेकिन इस बीच राजनीतिक गलियारों में चर्चाएँ थी कि कांग्रेस और सपा में बातचीत नहीं बन पा रही है और कहीं ऐसी स्थितियाँ तो नहीं कि तलाक हो जाए, पर शायद कुछ अलग हुआ और कांग्रेस ने वॉकओवर दिया है Samajwadi Party को और गठबंधन भी बरकरार रहेगा। इस मुद्दे पर बात करने के लिए कांग्रेस के सीनियर लीडर दीपक जी मौजूद हैं। सर, आप लोगों ने तो वॉकओवर दे दिया।
देखिए, वॉकओवर कैसा क्या होता है? कांग्रेस पार्टी का शायद जिन्हें वॉकओवर लगता हो उन्हें कांग्रेस पार्टी का इतिहास पढ़ना चाहिए। आज कांग्रेस पार्टी वो परंपरा है, वो परिपाटी है, वो पार्टी है जिसने देश को आज़ाद कराया, देश की एकता और अखंडता के लिए अपने नेताओं की कुर्बानी दी, बलिदान दिया। इंदिरा गांधी जी से लेकर राजीव गांधी जी से लेकर कांग्रेस पार्टी के कई मुख्यमंत्री ने शहादत दी देश के लिए। तो अगर आज वॉकओवर है तो कल अगर हम पीछे जाएं, हम कश्मीर में जाएंगे, इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, इंदिरा गांधी जी की टू थर्ड मेजॉरिटी कश्मीर में सरकार थी, वहां पर जाना दुर्लभ हो रहा था। इंदिरा गांधी जी ने फैसला लिया कि हम कश्मीर में चुनाव नहीं लड़ेंगे और कश्मीर का चुनाव छोड़ दिया, अपनी सरकार को इस्तीफा दिलाकर वहां के लोगों को मुख्य राजनीति में आने का आमंत्रण किया। कश्मीर में शांति हो गई थी। और कई सारे प्रकरण हैं। मिजोरम का जिक्र करेंगे, उन्नीस सौ चौसठ कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, पूरी तरह से मिजोरम जल रहा था, वहां के नौजवानों के हाथों में बंदूक थी। कांग्रेस पार्टी ने अपनी सरकार छोड़ी, उन नौजवानों से कहा हथियार रखो, लोकतंत्र की रक्षा के लिए सरकार में आओ और अपने राज्य की रक्षा करो। कांग्रेस पार्टी ने चुनी सरकार छोड़ दी और चुनी सरकार छोड़ने के बाद कांग्रेस पार्टी ने चुनाव न लड़ने का फैसला कश्मीर में लिया और मिजोरम भी लिया। कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं रही, कांग्रेस पार्टी ने सरकार छोड़ दिया चूंकि देश की एकता अखंडता के लिए था। असम पूरा देश जानता है, असम में भी जो आज भाजपा के सहयोगी दल हैं वो असम को जला रहे थे। कांग्रेस पार्टी ने अपनी चुनी सरकार छोड़ दी, उन लोगों से कहा हथियार छोड़ो, आके लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करो। उस समय भी कांग्रेस पार्टी ने चुनाव से बहिष्कार कर दिया। तो कांग्रेस पार्टी ने नेताओं की शहादत दी, कांग्रेस पार्टी ने कश्मीर में चुनी सरकार छोड़ दी, कांग्रेस पार्टी ने असम में चुनी सरकार छोड़ दी, कांग्रेस पार्टी ने मिजोरम में चुनी सरकार छोड़ दी। देश की एकता, देश की अखंडता बरकरार रहे। तो आज इंदिरा गांधी के ही पोते तो हैं राहुल गांधी जी। वो पार्टी में फैसला लेते हैं, वो पार्टी में फैसला इसलिए लेते हैं कि राष्ट्र सुरक्षित रहे। भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रवाद सिर्फ राजनीतिक है, जुमला है, सिर्फ लोगों के वोट पाने के लिए है। कांग्रेस का राष्ट्रवाद समर्पण का है, त्याग का है। ये परिपाटी कांग्रेस पार्टी की है। तो कांग्रेस पार्टी इसलिए आज छोड़ रही है, कांग्रेस पार्टी ने इसलिए न लड़ने का फैसला लिया है कि हमारा लोकतंत्र बचे, हमारा संविधान की रक्षा हो। कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन को मजबूती के साथ चुनाव लड़ाएगी और भारतीय जनता पार्टी को हराएगी, अपनी उस परिपाटी को जो पुरानी रही है, जहां पर कांग्रेस पार्टी ने पहले भी चुनाव न लड़ने का फैसला लिया है, उसकी पुनरावृत्ति करेगी।
BJP कह रही है कि आपकी तैयारी नहीं थी, गठबंधन में आपको सीटें ही नहीं दी जा रही थी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक हारे हुए योद्धा की तरह UTTAR Pradesh में है। जिस UTTAR Pradesh में चुनाव जीतने का दम भरते थे, सबसे बुरी पराजय हुई है और इस उपचुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी की बुरी पराजय होगी। जहां तक Congress पार्टी की तैयारी है, शायद फुटेज भी अवेलेबल होंगे। भारतीय जनता पार्टी के कुछ छुटभैया नेताओं ने कमेंट भी पास किए थे। Congress पार्टी ने प्रत्येक विधानसभा में जहां पर उपचुनाव है संविधान सभाएं की थी। हमारे general secretary in charge Avinash Pandey ji, हमारी पूरी पार्टी वहां पर मजबूती के साथ मौजूद थी। हमारे जीते सांसद वहां पर मौजूद थे और भीड़ भाड़ इस ढंग की थी कि लग रहा था Congress पार्टी सारे उपचुनाव की सीटों पर लड़ने के लिए मजबूती के साथ खड़ी है। लेकिन Congress पार्टी हम उसी परिपाटी के हैं जिस परिपाटी की सोनिया गांधी जी ने प्रधानमंत्री पद को ठुकरा दिया था। तो छोटी-छोटी दो तीन सीटें, चार सीटें बहुत महत्वपूर्ण, बहुत मायने रखती नहीं है भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए, देश और संविधान को बचाने के लिए।
पूर्व कांग्रेसी नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम का बड़ा बयान आया और बड़ा तंज कसा उन्होंने कि सपा में विलय कर देना चाहिए Congress.
मैं आचार्य प्रमोद कृष्णम जी की बड़ी इज्जत करता हूँ। वायरल होना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी में गए थे, यहाँ पर सम्मान मिलता था, वहाँ तो दिख नहीं रहा है। एक दिन सुना बादशाह उनके यहाँ आए थे। Congress के खिलाफ, Congress की परंपराओं के खिलाफ, जहाँ से पले बढ़े उन्हीं खिलाफ बोलते हैं। थोड़ा थोड़ा सा गुरु परंपरा का ध्यान रखना चाहिए। अच्छा, अगर गुरु परंपरा का भी परित्याग कर रहे हैं तो अगर भारतीय जनता पार्टी उन्हें कुछ दे दे तो शायद संतोष हो जाए कि गुरुजी भाजपा में गए और कुछ पा गए। सिर्फ बादशाह उनके यहाँ पैर धुलवाने आए थे, इससे तो बयान ओछा लगता है, थोड़ा छोटा लगता है। मैं उन्हें सलाह दूंगा और उन्हें कहूंगा भी कि गुरुजी अगर Congress के खिलाफ बोलते हैं तो भाजपा में कुछ पा लीजिए।
एक अंतिम सवाल कि इस Congress के फैसले से Congress के कार्यकर्ता क्या हतोत्साहित नहीं होंगे और गठबंधन में क्या फर्क रहेगा, उस जोश के साथ कार्यकर्ता फील्ड पर काम कर पाएगा?
हाँ, मैंने पीछे भी आपको तीन राज्यों का उदाहरण दिया, उदाहरण और बहुत सारे हैं। Congress पार्टी ने और बहुत बार भी चुनाव न लड़ने का फैसला लिया है राष्ट्रहित में। जब Congress पार्टी फिर कश्मीर, असम, मिजोरम चुनाव लड़ने गई, सरकार बनाई थी। अलग की बात है जिनके हाथ में हथियार थे, बंदूकें थी, वो भी राजनीति की मुख्यधारा में आ गए थे, लेकिन उस प्रदेश की जनता ने दोबारा से Congress पार्टी को जनादेश दिया। Congress पार्टी के कार्यकर्ता राहुल गांधी जी कहते हैं बब्बर शेर हैं, बब्बर शेर मजबूती के साथ, ताकत के साथ लड़ेंगे, भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे और 2027 में इंडिया गठबंधन की सरकार UTTAR Pradesh में बनाएंगे।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना Congress के वरिष्ठ नेता दीपक जी के साफ तौर पे कह रहे हैं कि Congress की परिपाटी ही त्याग की और बलिदान की रही है और ये त्याग और बलिदान बीस सत्ताईस में सरकार में तब्दील होगा। कैमरा पर्सन एस के वर्मा के साथ संजय प्रताप सिंह, Bharat Samachar, लखनऊ।